TV18 के ऊपर पहला वीडियो है आपके अपने YouTube channel hyper trade SB के अंदर। और आज के वीडियो में मैं आपको completely single buying, single average, double targets के साथ लेवल्स बताने वाला हूं। और TV18 के ऊपर एक बात बोलना चाहता हूं, TV18 काफ़ी स्लो मूव स्टॉक है, ये हर वक्त स्लो मूवमेंट में ही टारगेट देता है पर परफेक्ट टारगेट देता है। स्लो मूव का मतलब ये है कि आपका पेशेंस स्टॉक के अंदर काफ़ी ज़्यादा ही खर्चा होने वाला है, ये मेरा बोलने का मतलब है। तो देखिए, अगर आप स्टॉक में एंट्री लेना चाहते हैं मिनिमम 28 डेज का टाइम फ्रेम पकड़कर ही स्टॉक में एंट्री लीजिए। और काफ़ी समय से मुझे अपने सब्सक्राइबर पूछ रहे थे, काफ़ी समय यानी जून के महीने से पूछ रहे थे, सोहेल भाई स्टॉक के अंदर ज़बरदस्त रैली है, ज़बरदस्त रैली है, स्टॉक 48 तक जा रहा है सोहेल भाई, और काफ़ी ऐसे भी दूसरे लोग बोल रहे हैं कि स्टॉक आगे बढ़ेगा। तो मैं देख रहा था कि कितना आगे बढ़ेगा और वेट किया किया किया, उसके बाद स्टॉक के अंदर पहला ब्रेकआउट यानी नीचे से पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, चार ब्रेकआउट बनाया। ऊपर से जो पहला ब्रेकआउट आ रहा है अभी स्टॉक उसी पे ही सस्टेन करते हुए स्टॉक के अंदर रैली देने वाला है। तो मुझे तो अच्छा बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल रहा है, इसीलिए चांस हमारे से मिस ना हो जाए वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। और देखिए, जो मैं सब्र करके स्टॉक की वॉलेटिलिटी पकड़ कर काम कर रहा हूँ दोस्तों, आपको जो टारगेट्स एंड लेवल्स है वो 100% देखने को मिलेंगे। तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं। Hello everyone, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं TV18। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। TV18 का ये वन डे का कैंडल चार्ट है दोस्तों, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। और आगे चल के वीडियो में मैं आपको 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट एनालिसिस करते हुए बताऊंगा, इंट्राडे के अंदर ट्रेड और पोजीशन कैसे पकड़ के चलना है, और हम लोग उसके हिसाब से इंट्राडे में कैसे काम करेंगे, पोजिशनल पे कैसे काम करेंगे, दोनों भी मैं आपको टेक्निकल पर ही सिखाऊंगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। स्टॉक के अंदर जब नीचे लेवल पे क्लब हुआ, जब ये mid of consolidation, mid of bottom fishing में ये मिड ऑफ बॉटम फिशिंग लिया सपोर्ट, और यहाँ तक मिड ऑफ कंसोलिडेशन चल रहा था, यहाँ तक मिड ऑफ बॉटम फिशिंग लिया, उसके बाद जो रैली इसने पकड़ी, ये रैली ज़बरदस्त रैली पकड़ी दोस्तों। उसके बाद मैं स्टॉक को ऑब्जर्व, मुझे रिक्वेस्ट यहाँ से आना चालू हुआ था, मैं देख रहा था स्टॉक गिरेगा, स्टॉक के अंदर देखेंगे कुछ चांस मिलेगा। तो देखिए स्टॉक के अंदर जो ब्रेकआउट हुआ है चालीस रुपये का, स्टॉक हर बार यहाँ पे भी वही सपोर्ट पकड़ा, यहाँ पर भी वही सपोर्ट पकड़ा, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी लगभग वही सपोर्ट पकड़ रहा है, और अर्निंग्स भी आने वाली हैं, ठीक है, यानी I think आज आ गई होगी। तो इसका अपडेशन अब बस चलता ही रहेगा, चलता ही रहेगा। उसके हिसाब से स्टॉक जब बढ़ने लगा 40 आरएसआई से जब स्टॉक बढ़ने लगा तब स्टॉक यहाँ पे 28 था। अब ये 40 आरएसआई के पास स्टॉक 40 रुपए है, यानी स्टॉक जो रैली दिया ये जबरदस्त कंसोलिडेशन में, और ये जबरदस्त कंसोलिडेशन में और इधर लूज कैंडल फॉर्म करते हुए स्टॉक के अंदर जो रैली हुई है जबरदस्त हुई, जिसके अंदर हमें बारह रुपए का इंक्रीमेंट देखने को मिला TV18 में। अब ये स्टॉक यहाँ पे रुकने वाला नहीं है और बढ़ने वाला है। तो मेरा सजेशन इसीलिए इसमें बाइंग का है, क्योंकि स्टॉक के अंदर जो लेवल दिख रहे हैं ये 48 के दिख रहे हैं और उसके बाद जो लेवल दिख रहा है 45 के दिख रहे हैं, इसीलिए मैं टारगेट्स और लेवल्स लेके आया हूँ। स्टॉक के अंदर जो हमारी एंट्री होगी वो दोस्तों ये 41 पे भी कर सकते हैं, 40 में भी कर सकते हैं, ये दोनों लेवल में कौन सा भी लेवल मिला स्टॉक में बाइंग ले लीजिए। और स्टॉक के अंदर जो एवरेज मेंटेन करेंगे आप वो एवरेज होगा दोस्तों आपका 33 लेवल पे एवरेज होगा, जो इधर हमारा एक ब्रेक आउट बना जिधर से रैली स्टॉक में देखने को मिली, पर स्टॉक ऊपर सस्टेन कर रहा है। अगर पर सपोज कुछ नेगेटिव न्यूज लाकर जानबूझकर स्टॉक को नीचे गिराने की कोशिश करेंगे तो स्टॉक ये डेफिनेटली ब्रेक करेगा। अगर स्टॉक इधर से फॉल करने वाला है तो आपको 33 का लेवल देखने को मिलेगा, तो इधर एवरेज स्ट्रेटेजी मेंटेन करिए। अगर फॉल नहीं हो रहा है तो आप forty five rupees short term position के लिए टारगेट लेके चल सकते हैं और forty eight rupees professional short term targets के लिए पोजीशन पकड़ के चल सकते हैं, क्योंकि सिंपल MACD के साथ अगर क्लब हुआ तो रैली है डेफिनेटली देगा। अगर कॉम्प्लिकेटेड बनाना चाह रहा है तो 33 का रैली रिवर्सल में देखने को मिलेगा। एवरेज स्ट्रेटजी भी आप मेंटेन कर सकते हैं।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
TV18 का ये 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। अगर देखिए कौन सा भी बड़े लेवल का स्टॉक रहने दीजिए, छोटे लेवल का स्टॉक रहने दीजिए, स्टॉक के अंदर मूवमेंट होना चाहिए। अगर नो मूवमेंटेबल स्टॉक के अंदर अगर इंट्राडे करना चाहते हैं तो टाइम बर्बाद नहीं करना चाहिए बाइंग और सेलिंग खेलते हुए। सिंगल डिसीजन मेकिंग होना चाहिए। कर रहे हैं तो टोटली बाइंग पे खेलना चाहिए, कर रहे हैं तो टोटली सेलिंग पे ही खेलना चाहिए। पर दो पे भी काम करने की कोशिश करेंगे तो आपका टाइम बर्बाद इधर हो जाएगा, समय बर्बाद हो जाएगा और आपको ना प्रॉफिट होगा ना लॉस होगा, नो प्रॉफिट नो लॉस में ही रहेंगे दोस्तों। तो इसलिए सिंपली सजेस्ट करना चाह रहा हूँ, जो आर एस आई 40 का सपोर्ट लिया है, जिधर स्टॉक के अंदर लूज कैंडल फॉर्मेशन हो रहा है आज के कंसोलिडेशन लेवल्स में, कल के दिन आपको TV18 totally buying pressure ही देगा दोस्तों।
Twenty second July 2021 Thursday TV18 का जो क्लोजिंग हुआ है ये 41.60 पैसा पे हुआ है दोस्तों। और मैं जो टारगेट्स निकालने वाला हूँ ये टारगेट्स मैं 23 July 2020 Friday live market के लिए निकाला हूँ। और फ्राइडे लाइव मार्केट में आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले या सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे target and stop loss live market में लेकर चल सकते हैं दोस्तों।